और अमारिके संसद में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के भाषन के दुरान संसद भवान तालियों की गड़गड़ा हट से गुण जुठा प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत सम्रद्ध होगा तो दुनिया की सम्रद्धी में बढ़ोतरी होगी और इसी तरह भारत का विकास दूसरे देशों को प्रेरिट करेगा क्योंकि पिछले साथ सालों में बहुत कुछ बदल गया इन साथ सालों में भारत और हमारिका के बीज दोस्ती ने नई उड़ान भरी है प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने कहा कि इस संसद में भी कहीं भाड़तिये है इस जुरान प्रधान मंतरी ने कमला हैरिस की तरफ हाथ से इशारा किया जिसके बाद पूरा असदन तालियों से गुन जुठा प्रधान मंतरी ने कहा कि हमारे यहां 2500 राजनेतिक दल हैं और 22 भाशाय हैं और हजारों बोलियां बोली जाती है लेकिन हम सब की आवाज एक होती है हमारे यहां हर सौ मील पर खान पान बदल जाते हैं इस जुरान प्रधान मंत्री ने दुनिया को भारत की महिला शक्ति का भी एहसास कराया उन्होंने कहा कि भारत की अर्थव्यवसा, सेना और सरकार में हर जगहा अज महिलाएं बड़ी भूमिका निभा रही है और अमेरिका के वाइट हाउस पहुचने पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का जोरदार और भव्य स्वागत किया गया इस मौके पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने ये कहा कि ये मेरा स्वागत नहीं है बलकि 140 करोर भारतियों का स्वागत है वाइट हाउस पहुचने पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का जोरदार स्वागत किया गया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के स्वागत के लिए अमारिका के राश्चिपती जो बाइडिन और उनकी पत्नी फॉस लेडी जिल बाइडिन पहुंची उसके बाद दोनों नेताओंने वाइड हाउस में आए हजारों भारती और अमेरिकी नगरिकों को सम्बोधित किया प्रधान मंत्री मोदी ने अपने सम्बोधन में कहा कि एक बड़ा सम्मान है इस सम्मान के लिए मैं भारत की 140 करोड जनरता की प्रति आभार व्यक्त करता हूँ इस दुरान अमेरिका के लोगों का उत्साह देखते हुए उन्होंने अपनी 2016 में की गई यात्रा को भी आत किया इसी वज़े से असम के कई जिलों के हालात पूरी तरा पट्री से उतर गए बारी बारिश के बाद बार्ड ने लोगों को ऐसा बेहाल किया कि उन्हें अपनी जान बचाने के लिए अपना घर बार तक छोड़ना पड़ गया क्योंकि पिछले कुछ दिनों से लगातार हो रही मुसलाधार बारिश ने असम में कोहरा मचा दिया राज्य की तमाम नदियां उभान पर आ गई कई जिलों में नदियों का पानी तटबंधों को तोड़ कर गाउं और रहाइशी इलाकों में गुजग गया राज्य के अलग-अलग जिलों से जो तस्वीरे सामने आई उनमें कई गाउं बारिश के पानी में डूबे दिखे जिन रास्तों पर गाड़ियां चलती थी वहां कई फीट पानी भर गया और हजारों एकड जमीन पर लगी फसल पूरी तरह चौपट हो गए और रसम के नलबारी जिले के हाला तो और भी ज्यादा खराब हो गए क्योंकि वहां बहने वाली नदियां उफान पर आ गई जो अपने साथ इलाके की सड़कों को बहा ले गई सड़कों के तूटने से आसपास के कई गावों का संपर्क शहरों से तूट गया मतलब पिछले कुछ दिनों से वहां आसमान से लोगों पर बारिश की शकल में आफ़त बरस रही है जिससे पूरा नलबारी जिला सहलाब की मार जहिलने को मजबूर हो गया लेकिन परिशानी ये है कि हर गुजरते दिन के साथ वहां के हलात बिगड़ते जा रहे है क्योंकि भारी बारिश की वज़े से जिले की नदियां उफान पर है जिनकी ताकत के आगे सड़कें और पुल तिनके की तरह बह रहे है वहां के एक इक इलाके से जो तस्वीर सामने आई उसमें नदी के तेज भाव में सड़क का एक बड़ा हिस्सा बह गया जिसकी वज़े से आसपास मौझूद कई गाउं का संपर्क शहरों से कट गया सड़क के तूटने के बाद नदी का पानी तेजी से गाउं में गुसता दिखाई दिया देखकर ऐसा लगा जैसे कोई उफंती नदी अपना रास्ता बदल कर गाउं में गुस रही हो वी जसम के नलबारी जिले में बार की मार जहिल रहे लोग जान जोखिम में डाल कर सुरक्षी जगों पर जाने को मजबूर हो गए क्योंकि नदियों में सहलाब आने की वज़े से जिले के ज्यादा तर गाउं डूब गए